हेलो फ्रेंड्स, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai Designs पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग मेगा sleeves की कटिंग सीखने वाले हैं। इसी को हम लोग umbrella sleeves भी बोलते हैं। तो बहुत ही आसान है, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस तरह से मैंने पेपर ले लिया है। आपको मैं पेपर में कटिंग करना बताऊंगी। इससे कि अगर आप बिगनर्स हो, पहली बार कट करने जा रहे हो, सीधे कपड़े पे डायरेक्ट कट नहीं करना है, पहले हम पेपर में कट करेंगे। तो इस तरह से ये मैंने दो पेपर निकाल के रखा है। यहाँ से हम दो sleeves कट करेंगे। अब मान लो इस तरह से हमारा कपड़ा होता तो जो कपड़ा है उसको हमको इस जैसे हमने ये तेरह इंच लंबाई ली है तो तेरह इंच ही चौड़ाई लेना है, यानी कि चौकोर कपड़ा लेना है इसको हमको बराबर से। जितना हमारी लंबाई होगी उतनी ही चौड़ाई होगी। तो तेरह इंच है ये हमारा। अब इसके बाद इसको हम ऐसे फोल्ड कर देंगे एक बार। ये हमारे चार फोल्ड में हो गए है ना। अब फिर से इसको हमको एक बार फोल्ड करना है तो ये हमारा आठ फोल्ड में हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमको इसको कपड़े को या फिर पेपर को फोल्ड करना होता है। अगर आप कपड़े पे कट कर रहे हो तो कपड़े को सेम ऐसे ही फोल्ड करते चलिए। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमने जो फोल्ड किया है पेपर को, तो ये हमारा साढ़े छः इंच है। अब हम क्या करेंगे, पूरे में इस तरह से साढ़े छः इंच कोने से हमको अपना इंची टेप नहीं निकालना है, बस वहीं से अपना इंची टेप घुमाते जाना है और साढ़े छः इंच पर निशान लगाते जाना है पूरे ही गोलाई में। तो इस तरह से साढ़े छः इंच पर हम हर जगह पर निशान लगा लेंगे। ऐसे ही हमको इंची टेप को बस घुमाना है, उस जगह से कोने से नहीं हटाना है और साढ़े छः इंच पर पूरे में निशान लगा लेना है। और अब हम इन निशानों को ऐसे ही मिला देंगे तो ये हमारा अम्ब्रेला टाइप में बन जाएगा, यानी कि यहाँ से हमारा घेर निकल के आएगा sleeves का। तो इस तरह से ये हमने निशान लगा लिया है। बस अब हमको इस ये इसी निशान के ऊपर से कट कर लेना है। तो इस तरह से ये हमने इसे कट कर लिया है। अब कट करने के बाद इसको हम ओपन करके रखेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारी sleeves निकल के आई है। अब हमने गोलाई तो कट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इसका सेंटर निकालेंगे दोनों का बीच का बिल्कुल। तो ये हमने फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद यही तो हमारा सेंटर है, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर निशान लगा देंगे इस तरह से। ये हमारा निशान लग गया है सेंटर पर। अब इसके बाद हमको क्या करना है, इधर साइड से किसी भी साइड से आप ले सकते हो, दोनों साइड हमारा इक्वल है। अब आप, आप एक साइड से किसी भी साइड से इस तरह से दो इंच पर हमें निशान लगाना है, जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरह से ये हमने दो इंच पर निशान लगाया, ठीक है। अब ये निशान लगाने के बाद क्या करेंगे, इस निशान का और ये निशान, दोनों निशान का हमें सेंटर निकालना है। तो सेंटर हम कैसे निकालेंगे, ये जो हमने निशान मिलाया है बस इन्हीं दोनों निशानों को ऐसे बराबर से मिलाना है। तो इस तरह से ये देखिए दोनों निशान हमें बिल्कुल बराबर से मिला लेना है और इधर साइड का हमें सेंटर मिल जाएगा। इस तरह से फोल्ड कर देना है अपने कपड़े को। तो ये देखिए, ये हमने फोल्ड किया। आपको मैं एक बार अच्छे से दिखा देती हूँ कैसे सेंटर निकालना है। इधर जो हमारा निशान लगा था और इधर जो निशान लगा था, उन दोनों निशान को बिल्कुल बराबर से मिलाना है और ऐसे फोल्ड कर लेना है। अब इतना फोल्ड करने के बाद क्या करेंगे, हम इंची टेप लेंगे और इंची टेप लेने के बाद यहाँ पर सेंटर जो निकाला है वहीं से हम डेढ़ इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाया है। अब बस इस निशान से नीचे की तरफ ऐसे गोलाई कर लेंगे और ऐसे हमको यहाँ पे गोलाई कर लेना है चाक की सहायता से। इस तरह से ये हमने यहाँ पे गोलाई किया है। सेम ऐसे ही अब हमको इसको कट कर देंगे। तो इसे कट कर लेते हैं। इस तरह से ये हमने कट कर दिया है, ठीक है। अब कट करने के बाद इसको हम पूरा ओपन करेंगे। तो हमने इसको ओपन कर लिया है। यहाँ से देखिए ये हमारी दो sleeves निकल आई हैं, है ना। अब हम एक sleeves में इसको हम दोनों को पहले बराबर से ऐसे रखेंगे। रखने के बाद क्या करेंगे, इसको हमको यहाँ पे सेंटर से कट कर लेना है। अगर आप चाहो तो ये आपके चॉइस के अकॉर्डिंग है, यहाँ पे आप कट भी नहीं करोगे तो भी हमारी sleeves बन जाएगी। अब हमने ऐसे कट कर लिया है, लेकिन कट करने से हमें थोड़ा सा sleeves में ज़्यादा अच्छी फिटिंग आ जाती है, इसलिए मैं कट करके हमेशा बनाती हूँ। तो इस तरह से ये हमने इसे कट कर लिया है। अब कट करने के बाद इसको हम जोड़ते कैसे हैं, अब हमारी पूरी कटिंग कंप्लीट हो गई है, बस इसमें हमें सिलाई लगानी है। तो सिलाई कैसे लगाएंगे, ये जो हमारा साइड का है ना, इसको हम उल्टे साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और कटे हुए कपड़े को ऐसे फोल्ड कर देंगे, अंदर की साइड को दबा देंगे। अब ऐसे ही हमें पूरे गोलाई में फोल्ड करते हुए यहाँ पे ऊपर से सिलाई लगा लेनी होती है। तो इस तरह से जैसे हमने फोल्ड किया ऐसे ही कपड़े को फोल्ड करना है और सिलाई लगानी है। अब इतना हमने फोल्ड किया, फोल्ड करने के बाद ये जो हमने कट किया था ना, यहाँ पे अब हम सिलाई लगा देंगे हाफ इंच मार्जिन लेते हुए। तो यहाँ पे अगर आप ऐसे कट करके सिलाई लगाओगे तो ज़्यादा अच्छी फिटिंग आएगी, नहीं भी कट करोगे तो भी बन जाएगा। अब ये जो गोलाई बची है ना, ये हमारी आर्म होल में जुड़ेगी जाके। तो बस अब हम ये इसे इस तरह से ये पूरी तैयार करने के बाद इसको हम अपने सूट में या फ्रॉक में या ब्लाउज़ में कहीं पे भी इसे अटैच कर सकते हैं बहुत ही ईजिली तरीके से। जैसे हम नॉर्मल sleeves टच जोड़ते हैं ना, वैसे ही हमको इसको भी जोड़ना है। I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो देखो ये जब हमारी आर्म होल के अंदर लग जाएगी और फिर ये हमारी sleeves ऐसे हाथ के अंदर जाएगी और ये हमारा पूरा घेरा निकल के आएगा। तो इस तरह से हमें अपनी sleeves की कटिंग करनी होती है। अगर आप पहले पेपर में कट कर लोगे उसके बाद कपड़े में कट करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और आपका कपड़ा भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से आप कट करना। I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.